हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता ही है कि कोविड 19 की वजह से जो भी लोग एमरजेंसी में ट्रैवल कर रहे हैं, कनाडा जा रहे हैं बाय एयर या वहाँ से आ रहे हैं, तो उनके लिए ट्रैवल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हदायतें जारी की गई हैं। तो अब भी कनाडा गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नई हदायतें जारी की गई हैं, उनके बारे में डिटेल में आज मैं आ, आपको सारी जानकारी इस वीडियो में देने जा रही हूँ। कनाडा में क्या है, अगर आप हवाई सफ़र से दाखिल हो रहे हैं तो वहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नई हदायतें जारी की गई हैं। वो हदायतें क्या हैं वो मैं अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये जो हदायतें हैं ना, इन हदायतों के लिए कनाडा सरकार की तरफ से एक वीडियो जारी की गई है। ये जो सारी हदायतें हैं, ये हदायतें क्या हैं, आपका कनाडा में पहुंचकर जहाज़ से उतरने से लेकर जिस होटल में आपने क्वारंटाइन करना है वहाँ तक आपके लिए क्या क्या नई हदायतें जारी की गई हैं उसके बारे में जानकारी है। अगर आप बाय एयर कनाडा आ रहे हो तो सबसे पहले मशीन के ऊपर आके आपने अपना पासपोर्ट स्कैन करना है। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि काफ़ी लोगों का पासपोर्ट स्कैन नहीं होता, तो अभी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। वहीं पे क्या है, आपके लिए फार्म रखे हुए हैं, तो आप वहाँ पर फार्म आपने अपने हाथ से भरना होता है। वहाँ पर सभी यात्रियों के लिए अलग-अलग पेन है ताकि आप किसी और का पेन यूज़ ना करें, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की हदायतों में ये भी शामिल है। तो सबके लिए अलग-अलग पेन है, आपने अपना पेन लेकर उस फार्म को भरना होता है। और उस फॉर्म में जो वो फॉर्म आपने भरना है उसमें यात्रियों के नाम पूछे जाते हैं और उनके बारे में सारी जानकारी पूछी जाती है कि वो, अ, कौन, कितना समां लगेगा और कितने पैसे वो अपने साथ लेकर आए हैं। क्योंकि आपको ये बताना ज़रूरी है कि वहाँ पर पैसे लेके जाने के तक के लिए भी एक सीमा है कि आप इस सीमा तक कितने पैसे वहाँ पर लेके जा सकते हैं। अगर आपके पास सीमा से ज़्यादा पैसे हैं तो आपको वहाँ पर जवाब देना पड़ेगा, और अगर, अगर आपके पास पैसे ज़्यादा नहीं हैं, डॉलर ज़्यादा नहीं हैं, तो आपको किसी तरह का जवाब नहीं देना पड़ेगा। इसके बिना आपका भोजन को लेकर या फिर और भी काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे आपके पास कोई हथियार तो नहीं है, ऐसी बातों के भी वहाँ पर आपको जवाब देने पड़ेंगे। वहाँ पर क्या है, आपको सिर्फ टिक मार्क करना होगा, हाँ या ना, उन सवालों के बारे में। अगला कदम होता है कि आपने कनाडा के बिजनेस सर्विस एजेंसी डेस्क की, की तरफ बढ़ना होता है और वहाँ पर इमिग्रेशन अधिकारी की तरफ से आपको सवाल पूछे जा सकते हैं और अराइव कैन एप्लीकेशन की रिसिप्ट भी आपने वहाँ पर अधिकारी को दिखानी होती है। आपका पासपोर्ट और बॉडी पास भी वहाँ पर देखा जाता है और जो भी इमिग्रेशन अधिकारी की तरफ से आपको सवाल पूछे जाएंगे उनका आपने वहाँ पर जवाब देना होता है और आपकी वहाँ पर कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट भी मांगी जाती है।
जिसमें मुख्य तौर पे क्या होता है, अराइव can receipt होती है, टेस्ट का जो रिज़ल्ट आया है आपका वो होता है, और ट्रैवल के जितने भी डॉक्यूमेंट है वो होते हैं, और क्वारंटाइन का आपका क्या प्लान है उसके बारे में सब कुछ आपने वहाँ पर बताना होता है। जब बॉर्डर सर्विस अधिकारी आपसे पासपोर्ट के ऊपर आपकी फ़ोटो देखते हैं तो उनकी तरफ से आपको मास्क उतारने के लिए भी कहा जाता है, क्योंकि आपका मास्क उतार के आपके फेस को, फेस की पहचान की जाती है। मीन्स के वहाँ पर आपको थोड़े टाइम के लिए अपने मास्क को हटाना पड़ता है ताकि आपकी पहचान की जा सके। आगे आप public health agency of Canada के अधिकारी के पास जा, जाओगे, वहाँ पर कोविड नाइन्टीन के टेस्ट को लेकर आपसे सवाल पूछे जाएंगे और फिर उसके बाद आपने बाहर आना होता है। जब आप बाहर आते हो तो उस समय आपने जो भी अंदर फार्म भरा था ना, उस फार्म में जो भी आपने इंफॉर्मेशन भरी है तो वो क्या है, इमिग्रेशन अधिकारी ने आपको वापस दिया होता है। तो वो वाला फार्म आपने क्या करना है, बाहर जो भी बॉर्डर सर्विस अधिकारी खड़े हैं उनको दिखाना होता है। उसके बाद आप अपने कोविड नाइन्टीन के टेस्ट के लिए रजिस्टर करोगे। वहाँ पहुँच के आपने रजिस्ट्रेशन के लिए अपनी सारी जानकारी वहाँ पर साझी करनी होती है और उसके बाद फिर आपका कोविड नाइन्टीन का टेस्ट होता है। जब आपका टेस्ट हो जाता है, जब आप बाहर आते हो तो कोविड नाइन, आपको एक कोविड नाइन्टीन की किट भी दी जाती है। ये जो किट है, ये किट आपने जब आप जब आप क्वारंटाइन करोगे तो उसके लास्ट वाले दिनों में आपने ये टेस्ट खुद करना होता है। वो टेस्ट आपने कैसे करना है वो किट के अंदर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, डिटेल में जानकारी उस किट के साथ ही दी होती है। फिर आपके सामने जानकारी आती है कि आपने कौन, आ, कौन से होटल की आपकी शटल है और आपने जो कितने बजे आ रही है, इसके बारे में डिटेल में आप ऑनलाइन भी जानकारी ले सकते हैं। फिर आप एयरपोर्ट से बाहर निकलकर उस उस शटल में जाओगे और वहाँ से आप अपने होटल में पहुँच जाओगे, जहाँ पर आपने तीन दिन के लिए क्वारंटाइन करना होता है। जिन लोगों की शटल नहीं आती तो उन लोगों को काफ़ी बार टैक्सी से भी जाना पड़ता है और टैक्सी के ड्राइवर की तरफ से आपको एक पर्ची दी जाती है, वो पर्ची अपने होटल के जो रिसेप्शन है वहाँ पर दिखानी होती है। उसके बाद होटल के अंदर आपका जो होटल के अंदर रहते हुए जब आपका कोविड नाइन्टीन का रिज़ल्ट आ जाता है तो अगर आपका रिज़ल्ट जो है वो नेगेटिव आता है तो उसके बाद आप वहाँ जा सकते हो उस स्थान पे जहाँ पर आपने आगे क्वारंटाइन करना होता है। और अगर आपकी जो कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट है वो पॉजिटिव आती है तो फिर आप अपने सेहत जो अधिकारी हैं उनके साथ बात करोगे और वो अधिकारी ही आपको बताएंगे, जो हेल्थ डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं वो ही आपको बताएंगे कि आगे आपने क्या करना है। तो ये सारी डिटेल है, ये सारी नई हदायतें जारी की गई हैं। ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए है ताकि जब आप जाएं तो आपको ये सारी डिटेल में जानकारी पता हो और आप अपनी पहले से ही सारी तैयारी करके लेके जाएं और वहाँ पर आपको क्या-क्या चाहिए, ताकि आपको वहाँ जाकर किसी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े।
सो इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें, ताकि जो लोग जाना चाहते हैं, अभी उन्होंने ट्रैवल करना है, उनको ये सारी जानकारी ज़रूर मिले। और अगर आप हमसे बातचीत करना चाहते हैं तो हमारे पीछे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। और ज़्यादा अपडेशन लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.